चोपड़ा एजुकिसन यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हरदिक स्वागत करता हूँ मेरे प्यारी बचों सबसे बड़ी कुशी की बात यह है कि UP के जो प्राइवेट नौन मानेरेटी कोलिजेज हैं उनका फीस फिक्स कर दिया गया है और ये फीस इस साल भी नहीं भड़ा है कहने का मतलम इस साल में भी इसके फीस में कोई इंक्रिमेंट नहीं हुआ है ये लगातार चोती साल है जब ये फीस में कोई इंक्रिमेंट नहीं हो रहा है 3 साल तक यह 7 फीस रही है और अब की बार 4 साल भी यह 7 फीस रह रही है तो यह सबसे बड़ी कुसी की बात है लेकिन सबसे बड़े दुखी बात यह भी है कि UP स्टेट का जहां qualifying cut-off हुआ करता था यानि कि qualifying mass जो cut-off हुआ करता था उस पर भी college मिल जाते थे अब की बार यह increment का मिलेगा यानि कि जो UP state की cut off होगी वो एकदम से इस साल hike हो जाएगी तो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि UP की जो cut off रहेगी वो क्या रहेगी इस fees को देखते हुए साथ इसाथ हरियाना ने भी एक proposed fees announce कर दी है तो उसमें भी काफी बड़ा increment है तो वो fees क्या है और क्या cut off रह सकती है UP state के colleges की और इनकी क्या fees रहेगी तो UP की जो website है dgme.up.gov.in जैसे आप visit करेंगे इस website पर आपको यहाँ fees show करेगा यह जो यूजी courses है उनके लिए भी fees है यह और MDS courses के लिए पीजी courses के लिए भी यह fees fix हो चुकी है तो एक बार हम बात कर लेते हैं यहाँ इसके notice की तो notice में इन्हों ने साफ का है कि UP के किसी भी private colleges ने fees की demand नहीं की है इसलिए जो 2023 में fees थी वही fees इस बार रखी जा रही है तो यह fees college wise आप यहाँ देख सकते हैं जो राममूर्ति की fees है 13,73,760 है और इसमें greater noida की जो fees है वो 12,69,319 है सुभारती की 11,85,133 है हिंद बारा माकी की 11,70,612 है मुझफर नगर की 12,80,037 है सरस्वती 11,81,671 है और इसमें जो रोहल खंड है उसकी fees बरेली की 13,251 है इसमें इसके बाद heritage वारांसी की 13,21,492 है रामा कानपूर की 12,66,579 है हिंद सीतापूर की 10,77,229 है मायो बारा मांकी की 11,21,162 है केडी मतुरा की 12,28,240 है रास्त्री बरेली की 12,28,406 है रामा हापूर की 13,99,68 है परसाद लखनव की 11,39,32 है टियस लखनव की 12,99,199 है और जो 38,892 है सरस्वती उनावा की जो फीस है वो 11,59,610 है युनाइट प्रियागराज की 11,90,401 है और नेशनल मेरट की 12,19,917 केके मतुरा की जो केडी शोरी के एम मतुरा की जो फीस है वो 11,73,856 है वर्णांजन साजापूर की 12,10,000 है वेंकेट्सवरा अम्रोहा की फीस है 11,10,508 नाराइना कानफूर की 12,14,683 और SKS मतुरा की जो फीस है वो 12,14,683 है यहाँ युपी में जो नए को लेजेज होंगे उनकी फीस भी 12,14,683 रहेगी जो नए को लेज को इस बार परमिशन मिलेगी उनकी फीस भी यही सेम रेने की पोसिबिलिटी है इसमें इसके बा 75,000 है और इसमें एक होस्टल के रोम में दो से ज्यादा स्टुडेंट नहीं रखे जाएंगे इनमें मैस भी सामिल है मैस का चार्जेज भी इसमें सामिल है इस्टुडेंट को ब्रेकफास्ट लंच और डिनर है वो दिया जाएगा और वो भी फोस्टिक और वेराइटी का ह हो गा ही सेकूरिटी डिपोजिट होगी होस्टिटल लाइबरेरी और लेबोटरी और जितने भी सेकूरिटी सामिल है तीन लाग रुपए सब को मिला के एक ही बार देनी है और अधर फीस 85,600 पर यह रहेगी तो यूपी स्टेट अभी कम फीस के लिए जाना जाने वाला इसमें बाकी स्टेट से कम फीस हो गई है यानि कि एक कोलेज की फीस तो केरिला के बराबर हो जाएगी इस बार यहां पर जो केरिला में चार्जेज लगेगा वही लास्ट इस कोलेज में चार्जेज लगेगा सीतापुर में तो यह जो यूपी की फीस है वो इस बार भी इ fixation हुआ नहीं है, जैसे ही उसकी fees का fixation होगा, हम आपको inform कर देंगे, तो ये तो थी UP की fees, अब UP की एक बार cutoff के बारे में हम बात कर लेते हैं, जब fees की बात कर रहे हैं, तो साथी साथ UP की cutoff के बारे में भी बात कर लेते हैं, तो देखो इस बार UP की जो cutoff जाएगी, वो cutoff 350 स above जाने की possibility है, UP private colleges की non-monority colleges की last colleges की cutoff, last college की cutoff 350 से above जाने की possibility है, यानि कि इस बार जो मेरा जहां तक शोचना है, UP में 350 से down college मिलने की possibility नहीं है, ये मेरा अपना मानना है, और मैंने ये previous year से और शारा सब कुछ fees के according, सब कुछ है, ये calculate करके ये इस नतीजे पर मैं पहुचा हूँ कि अब की बार UP state के private medical colleges की जो cutoff रहेगी, वो 350 marks के above रहने की possibility है, तो ये जानकारी थी इसके cutoff के बारे में, और ये 350 नए वाले colleges मिलने की possibility है यहाँ पर, अब हम आगे बात कर लेते हैं, तो हरियाना इस्टेट की fees fixation committee ने जो पिसली साल 12 लाग fees हुआ करती थी, इसके लिए proposed किया है, 14 लाग के लिए और 10% increment के लिए, पिसली साल 7.5% increment हुआ करता था, लेकिन अब की बार ये 10% increment proposed किया है, हलंकि competent authority इसको approve करती है या नहीं है, ये आगे की बात है, मेरे ख्याल से हो सकता है, ये 12 लाग ही fees रह जाए क्योंकि हरियाना और यूपी दोनों में अभी election का चकर है, तो इसकी वज़े से हो सकता है, fees में increment ना हो हरियाना में भी, और यहां पर जो college security है, वो 2 लाग रुपए AGT's है, और यहां hostel में भी बडोतरी हो गई है, जहां 75,000 होआ करता था, वहां 1 लाग हो गया है, AC के लिए 1 लाग 20,000 fees proposed की गई है यहां पर, अगर इस fees के बारे में किसी भी student या उनके parents को comments करना है, तो ये dmer-hrv at nick.in for 4 August 24, शाम 5 बजे तक इसके बारे में अपना comments लिख सकते हैं, कोई भी student या parents कुछ भी comments लिखना है, तो वो comments लिख सकते हैं इस State के बारे में या All India के बारे में counseling के बारे में जानकारी चाते हैं, तो इसके बारे में हमारी book available है, इस वीडियो के description box में book का link दे रखा है, आप इस वीडियो के description box से download कर सकते हैं इसको, इसमें All India में 2021 के लिए twice list भी दे रखिये इस book में, previous year की category wise cutoff भी दे रखिये, आपकी rank इस वीडियो के description box में जैसी आप more पर click करेंगे, इन books का link मिल जाएगा, इनको आप हमारी इस website से भी आप download कर सकते हैं, chopra education.in से आप download कर सकते हैं, जो book की requirement है, उस पर आप click करेंगे तो download page पर पहुंच जाएंगे, तो ये जानकारी थी UP state की fees और cutoff के बारे में, हर्याना इस्टेट की proposed fees के बारे में, बाकी इस्टेट की जैसे ही update मिलेगी, हम आपको inform कर दें होगी, तब तक मैं हर्साई चोपरा आप से लेता हूँ विदा जैनुग।